दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप मात्र पाँच मिनट में Upstox के अंदर अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Upstox जो है इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म है और जिसके इंडिया के अंदर 70 लाख से भी ज़्यादा कस्टमर हो चुके हैं। यहाँ पे आप अपना अकाउंट केवल छह स्टेप्स के अंदर ओपन कर सकते हैं और जीरो ब्रोकरेज चार्जेस के साथ में आप इक्विटी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसी के साथ साथ जीरो परसेंट कमीशन पे आप म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं कैसे आप Upstox में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करके आपको Upstox की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल के साइन अप विथ मोबाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा और आपको वो ओटीपी डाल के कंटिन्यू कर देना है। फिर आपको सिक्योरिटी के लिए छः डिजिट का पिन डालने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पर आप अपने पसंद का छः डिजिट का पिन डालकर कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद में आपको अपना ईमेल आईडी देना पड़ेगा और उस ईमेल आईडी पर ओटीपी आएगा, तो नेक्स्ट स्टेप में आपको वो ओटीपी डाल के कंटिन्यू कर देना है। फिर नेक्स्ट स्टेप में बोला गया है आधार कार्ड और पैन कार्ड आपके पास रेडी होना चाहिए। ये आपको अपलोड नहीं करना है, लेकिन आपके पास हाथ में होना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप में आपको पैन नंबर डालने के लिए बोला जाएगा और उसी के साथ साथ आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको कुछ पर्सनल डिटेल डालने के लिए बोला गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं जेंडर पूछा गया है, आपका स्टेटस सिंगल है या मैरिड है। उसके बाद में आपकी इनकम, आप जितना इनकम बताना चाहें उतना बता सकते हैं। उसके बाद में आपके पास बेसिक क्वेश्चन है, अगर आपका ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज आप जीरो भी कर सकते हैं और आपको ये बेसिक डिटेल डाल के कंटिन्यू कर देना है। फिर देखिए कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आएगा। अगर आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से अकाउंट ओपन करते हैं तो तीन सौ रुपये के फ्री स्टॉक आपको मिलेंगे, अदरवाइज आपको भी जीरो रुपये के स्टॉक मिल सकते हैं अगर आप मेरा लिंक यूज़ नहीं करते हैं तो। इसके बाद में आपका पैन कार्ड में जो भी एड्रेस लिंक है वो एड्रेस आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। अगर वो एड्रेस है तो आपको येस एंड कंटिन्यू कर देना है, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करके अपना करेक्ट एड्रेस डाल सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप में आपको डिजिटल सिग्नेचर के लिए बोला जाएगा। उसके लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप सिंपली अंगुली से अपना सिग्नेचर कर सकते हैं। इसके बाद में Upstox को डिजी लॉकर से कनेक्ट करने की परमिशन मांगी जाएगी। यहाँ पर आपका जो आधार कार्ड है उसके अंदर जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा वहाँ पर एक ओटीपी आएगा और उससे वेरीफाई करके आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं सिंपली। और यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स होगी वो सारी की सारी ऑटोमेटिक यहाँ पर आपकी फिल हो जाएगी, जिससे आपको मैनुअली कुछ भी टाइप करने की जरूरत नहीं है। आपका नाम, address, mobile number, date of birth, सारी डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिकली अटैच हो जाएगी। और उसके बाद में आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है, जिससे कि आप देख सकते हैं कुछ परमिशन मांगी जाएगी। ये ये सारी परमिशन आपको अलाउ कर देनी है। और नेक्स्ट स्क्रीन पर आपके सामने कैमरा रिक्वेस्ट की एप्लीकेशन आएगी, जिससे आपका फोटो खींचा जाएगा, लेटेस्ट फोटो। तो आप इसको कंटिन्यू कर देंगे और यहाँ पर आप गोट इट क्लिक करके अपना फोटो खींच लेंगे। फोटो सही आया है तो आप एक्सेप्ट कर देंगे, अदरवाइज टेक अनदर पर क्लिक कर लेंगे और रीटेक भी आप कर सकते हैं। फोटो सही आने के बाद में आप कंटिन्यू कर देंगे, सारी डिटेल आपकी सबमिट हो गई है। उसके बाद में लास्ट में आपको अपनी बैंक डिटेल्स देनी है।
अब कुछ लोग सोचते हैं बैंक डिटेल देने से आपके बैंक अकाउंट से पैसा निकाल लिया जाएगा। ऐसा नहीं होता है। बैंक अकाउंट डिटेल देने से कोई भी आपके बैंक से पैसा नहीं निकाल सकता है। ये बैंक अकाउंट डिटेल इसलिए दी जाती है ताकि आप जब भी स्टॉक को सेल करेंगे और वो जो पैसा होगा वो आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हैं पैसा निकालने के लिए, और जब भी आप अपने Upstox अकाउंट में पैसा ऐड करेंगे उसके लिए यही बैंक काम आ सकता है। यहाँ पर वही बैंक ऐड करें जो आपको Upstox ऐप से लिंक करना है। बाद में आप दूसरा बैंक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट टाइम आप वही बैंक ऐड करें जिससे आपको ट्रेडिंग स्टार्ट करनी है, क्योंकि बैंक ऐड करने में आपको तीन से चार दिन दोबारा से लग जाते हैं। तो यहाँ पर आप अपना नाम डालेंगे, आईएफएससी कोड डालेंगे और बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे। उसके बाद में आपको री एंटर करना है और यहाँ पर आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट कर देना है, सेविंग या करंट, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपके सामने ऑफर आ जाएगा। अभी देखिए Upstox पे अकाउंट ओपनिंग जो है वो कंप्लीटली फ्री है, तो आप इसको फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। कई बार यहाँ पर आपको सौ रुपये का चार्ज मिल जाएगा देखने को, कई बार दो सौ रुपये का चार्ज मिल जाएगा। अभी अकाउंट ओपनिंग फ्री है तो जल्दी से जल्दी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको कंटिन्यू कर देना है। और यहाँ पर आपके सामने और भी एक ऑप्शन पूछा जा रहा है, आपको Upstox के अलग-अलग सेगमेंट ओपन करने हैं क्या, जैसे कि आप ट्रेडिंग भी कर सकते हैं एफएनओ में, करेंसी में, कमोडिटी में। आपको ये सेगमेंट ओपन करने हैं तो आप यस एक्टिवेट कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप कर सकते हैं और या बाद में Upstox ऐप के अंदर दोबारा से एक्टिवेट करना चाहें तो कर सकते हैं। अभी के लिए अपन नो पे कंटिन्यू कर देते हैं। उसके बाद में आपसे नॉमिनी की डिटेल मांगी जाएगी, जो भी आपको नॉमिनी ऐड करना है आप कर सकते हैं, या फिर आप इसको बाद में भी करना चाहें तो बाद में भी कर सकते हैं। और उसके बाद में ये आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो गया। यहाँ से आप अपने पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके देख सकते हैं आपके एप्लीकेशन में क्या-क्या डिटेल भरी गई है। इसके बाद में आपको ई साइन कर देना है। ई साइन करने के लिए भी आपको कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है, आपका आधार कार्ड ओटीपी से ई साइन हो जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। आप एनएसडीएल की वेबसाइट पर रीडायरेक्ट होंगे, वहाँ से आप अपना आधार कार्ड नंबर और अपना ओटीपी डालकर इस पर ई साइन कर देंगे और वापस आप Upstox ऐप के अंदर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो चुका है। अब यहाँ से जो भी आपने डॉक्यूमेंट सबमिट करे हैं उसकी स्क्रूटनी की जाएगी, उसकी जांच की जाएगी। अगर वो डॉक्यूमेंट सही होते हैं तो आपका अकाउंट एक्टिवेट कर दिया जाएगा। और अकाउंट एक्टिवेशन जैसे ही कंप्लीट होता है उसी के साथ साथ आपके मेल पर आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड सेंड कर दिया जाता है और उस यूज़र आईडी से आप अपना लॉगिन कर सकते हैं Upstox ऐप के अंदर भी, या फिर आप वेबसाइट यूज़ करना चाहें तो वहां से भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। फिर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ट्रेडिंग करना चाहें तो ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो देर किस बात का, जाइए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप अपना Upstox में अकाउंट ओपन करें और अपना ट्रेडिंग स्टार्ट करें, अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें और तीन सौ रुपये के फ्री स्टॉक्स आपको मिल जाएंगे। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।